इसकोल बच्टों की तालीम के लिए है और आज से बादा करते हैं इंशालला पूरे सिंख से जानवरों को स्कूलों से बाहर निका लेंगे आज से बादा करते हैं और इसकोल की अदर बंदी हुई है है हमारी सिंख की एडुकेशन यह हमारे सिंख की स्कूल यह हमारे सिंख की तबाही यह सिंद की एजुकेशन का तबाह हाल है यह सिंद की एजुकेशन का हाओ और यह देखिए यह स्कूल का हशब यह जहां गोबर पड़े हुए है सईद गनी साब ने कहा कि पहली फरवरी से स्कूल खुल रहे हैं बच्चे पढ़ रहे हैं मुझे अमीद थी कि आज यहां बच्चे पढ़ रहे होंगे लेकिन अफसोस आज मैं घरीबाबाद गर्ल स्कूल में जब आया तो बच्चों की बजाए आज भी यह भैसे मिली यहां में है आज भी यह भैसे यहां में मिली अफसोस की बात है सिंद के साथ लाग बच्चे स्कूलों से बाहर हैं लेकिन स्कूलों में भैसें, गदे, कुते, बंदे हुए, उताके बनी हुई है सिंद में एमर्जन्सी लगी हुई है तालीम की, स्कूलों में भैसे बढ़ी हुई है, साइं तो साइं, साइं की एजुकेशन भी साइं साइं को एवार्ड देना चाहिए मरादली शाह साब को और इनके तेरे तालीम वजीर को कि इन्होंने बच्चे सब पढ़ा दिये, अब भैसे पढ़ा रहे हैं, उनको तो एवार्ड मिलना चाहिए दुनिया में बेस्ट चीफ मिनिस्टर, बेस्ट एजुटेशन मिनिस्टर का, कि बच्चे पढ़ाने के बाद अब ये भैसे पढ़ा रहे हैं, दूब मरो मरादली श सब्सक्राइब के लागत से ये स्कूल तयार हुआ, आप देखिए, ये देखिए जहां से, ये स्कूल इदर से स्टार्ट हो रहा है, इतना बड़ा स्कूल है, और इस स्कूल के अंदर सैक्रों की तादार में बैसे पढ़ाई जा रही है, और आज हमने वादा किये अपने आप पूरे सिन में कैंपेंच चलाएंगे, जहां भी जानवर बदे हूंगे, जहां भी उताके बनी होगी, जो स्कूल बंघज उगे इंशालला खुलवाएंगे, बैसों को जानवरों को उताकों को खतम कराके, इंशालला बच्चों को पढ़वाएंगे.